मोधी सरकार ने अपनी अकड नहीं छोड़ी उसकी वज़े से उन्हें कितना घाटा छेलना पड़ा कि जब ये किसान अंदोलन चल रहा था मतलब जो चल रहा है पैसर जो प्लाजा थे रास्टिया राजमार्ग थे वो बंद रहे जिसकी वज़े से उन्हें 2,731 करोड का जो नुकसान छेलना पड़ा एक साल से किसान अंदोलन चल रहा है और अब उमीद जताई जारी है कि वो जल खत्म हो जाएगा क्योंकि राश्टपती ने मोहर लगा दिया हस्ताक्षर कर दिया अधिकारिक तोर पर जो ये कानून है वो रद कर दी गए है लेकिन आपको बता दे कि जो मोधी सरकार ने अपनी अकड नहीं छोड़ी उसकी वज़े से उन्हें कितना घाटा छेलना पड़ा एक साल से जो ये चल रहा था किसान आदोर्म करोडों का घाटा है वो मोधी सरकार ञेलना पड़ा सबसे जादा ह Carryana मेटैक्स की वज़े से वो मोधी सरकार को घाटा झेलना पड़ा आपको बता दे कि केंद्रिय मंतरी नितिन गतकरी ने संसद में बताया जब ये किसारा अंदोरन चल रहा था मतलब जो चल रहा है पैसर जो प्लाजा थे रास्ट्रिया राजमार्ग थे वो बंद रहे जिसकी वज़ए से उन्हें 2,731 करोड का जो नुकसान झेलना पड़ा हर्याना को सबसे ज़्यादा नुकसान हुए उन्होंने बताया हर्याना को जो नुकसान हुए वो है 1,381 करोड रुपे पंजाब को उसके बाद दूसरे नंबर पे नुकसान हुए वो है 1,279 करोड रुपे और राज़स्तान को 1,42 करोड रुपे का नुकसान झेलना पड़ा उन्होंने कहा कि क्रिशी कानून रद भी हो चुके हैं लेकिन किसान उसके बावजूद में धरना परदशन नहीं छोड़ रहे हैं लेकिन अगर देखा जाए तो MSP पर भी अभी बात होनी है MSP की बात के बाद ही कुछ होगा क्योंकि चार तारीक को मिटिंग होनी है MSP की उस मिटिंग की पूरे देश को और सरकार को भी उस पर नज़री किसान क्या फैसला लेंगे क्या फैसला नहीं लेंगे लेकिन में बात यह है कि सरकार ने अपनी अकड़ा एक साल तक नहीं छोड़ी जिसकी वज़े से सरकार को रजस्व को बहुत सारा नुकसान हुआ 2731 करोड रुपे का रजस्व को नुकसान हुआ सबसे पहले जो नुकसान उन्हें जेलना पड़ा रास्टे राज मार्गो में जो ये टॉल प्लाजा बंद होने की वज़े से वो हर्याना को जेलना पड़ा उसके बाद पंजाब को जेलना पड़ा और उसके बाद राजस्थान को जेलना पड़ा अगर सरकार जो टाइम पर मान जाती तो शायद उने उनको इतना नुकसान नहीं जेलना पड़ता लेकिन उनकी इस अकड की वज़से उनने काफी नुकसान जेलना पड़ता बाकी अब आपको बता देगी चार नुवंबर को SKM की मिटिंग है MSP पर जो बात होने है क्योंकि MSP का मुद्धार रहे गया है उस पर जो बात होएगी अब उसका क्या नतीज़ा आएगा किसान क्या फैसला लेंगे पूरे देश को और पूरी सरकार एक अंदर सरकार की उस पर नज़र बनी हुई है कैमरामन दीप के साथ मैं शाहिन शाहिए मोधी सरकार ने अपनी अकड नहीं छोड़ी उसकी वज़े से उन्हें कितना घाटा चेलना पड़ा कि जब ये किसाना अंदोरन चल रहा था मतलब जो चल रहा है पैसर जो प्लाजा थे रास्टिया राजमार्ग थे वो बंद रहे जिसकी वज़े से उन्हें दो लाख दो हजार साथ सो एकतनस करोड का जो नुकसान झेलना पड़ा